हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LearningNeed पर। जैसा कि आपको पता है कि आपकी क्लास जो होती है रात की, वो होती है Current Affairs की। डेली बेसिस पे हम देखते हैं करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन मॉक टेस्ट के फॉर्म में, क्योंकि मॉक टेस्ट के ही फॉर्म में आपके एग्जाम में आना है। तो वैसे तो Current Affairs में इस समय जो कुछ देश में हो रहा है, दुनिया में हो रहा है, वही सारी चीज़ें मेन रहती है। कुछ इंपॉर्टेंट भी रहते हैं तो वो मैं मेंशन कर देती हूँ कि जो आपको याद रखना है साल भर, साल भर के होने वाले किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो मैं आपको बीच में मेंशन करती जाऊँगी। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन। तो हमारा आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, किस राज्य सरकार ने कोरोना वायरस के मद्देनज़र सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, जर्दा, सुपारी, हुक्का, ई हुक्का, ई सिगरेट समेत सभी तंबाकू पदार्थों के उपयोग और बिक्री पर रोक लगा दी है? बिहार, पंजाब, झारखंड, गुजरात। देखिए यहाँ पे बहुत सीधी सी बात है कि इस वक्त इतनी ज़्यादा हाइजीनिक खुद को रखना और कितना ज़्यादा सबको अलग रखना ज़रूरी हो गया है हर चीज़। और ऐसे में सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, जर्दा, जाहिर सी बात है लोग ये खाएंगे तो थूकेंगे भी, और जब ये स्पिट करेंगे तो जाहिर सी बात है कि अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन हो तो जो यानी कि जो पॉजिटिव हो या उसके अंदर कुछ ऐसे वायरस आ चुके, चुके हों तो बहुत पॉसिबिलिटी है कि वो एनवायरनमेंट में फैले या ऐसी जगह पे फैले और वहाँ गंदगी हो। तो ये सारे रीजंस भी हैं, बहुत सारे रीजंस हैं। तो खैर चलिए देख लेते हैं यहाँ पे सही आंसर क्या होता है। झारखंड सरकार ने ये फैसला लिया है क्योंकि यहाँ तहाँ थूकने से कोरोना वायरस का फैलने का खतरा कहीं ना कहीं बढ़ जाता है। सार्वजनिक स्थलों पर तंबाकू पदार्थों का सेवन भी प्रतिबंधित कर दिया गया है पूरी तरह से। तो बहुत अच्छा फैसला लिया है झारखंड सरकार ने। किस संस्था के अनुसार कोविड नाइन्टीन की वजह से आर्थिक क्षेत्र में आई गिरावट इस वर्ष में दुनिया में तीव्र खाद्य असुरक्षा का सामना करने वाले लोगों की संख्या लगभग दुगनी कर सकती है? संयुक्त राष्ट्र, विश्व बैंक, विश्व व्यापार संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन। यहाँ पे मैं बता दूं कि तीव्र खाद्य असुरक्षा का सामना करने वाले लोग का मतलब होता है कि वे लोग जिनको खाने का बहुत ज़्यादा ही दिक्कत होती है खाने पीने की, ठीक है, यानी कि ऐसे लोग जिनको खाने का कुछ फिक्स नहीं रहता कि आज मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा, और ऐसे लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा। और इस साल जो है इस कोविड नाइन्टीन की वजह से अब इसमें दुगना इजाफा होने वाला है ऐसे लोगों की संख्या में, तो एक बहुत बड़ी ये समस्या है और ये राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र ने ऐसा माना है। आर्थिक गिरावट क्योंकि काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी, बहुत सारे लोग बेरोजगार भी होंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान संचार का प्रत्यक्ष चैनल स्थापित करने के लिए किस परस्पर संवादात्मक प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है? कोविड इंडिया सेवा, कोविड परिवार कल्याण, कोविड मन की बात, कोविड संचार। सही उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए आपका option number A, Covid India Seva, ये स्टार्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी टीसीएस किस देश का पहला पूर्ण डिजिटल बैंक लॉन्च करेगी? इंपॉर्टेंट है ये। पाकिस्तान, इराक, इजराइल, रूस।
तो ये भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी है टीसीएस। ये जो है इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इजरायल। ये इजरायल का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंक लॉन्च करेगी। और मैं ये भी बता दूं कि करीब 40 साल में इजरायल में बैंकिंग लाइसेंस पाने वाला ये पहला बैंक है और इसकी स्टार्टिंग जो है अभी एक साल है, 2021 में होगी। नेक्स्ट देखेंगे, केंद्र सरकार ने देश भर में स्वास्थ्य कर्मियों पर हो रहे हमलों के मद्देनज़र हाल ही में एक अध्यादेश जारी किया है, जिसके तहत अब दोषियों को कितने साल तक की सज़ा हो सकती है? 10 साल, 8 साल, 20 साल या 7 साल? जो भी लोग हमला कर रहे हैं स्वास्थ्य कर्मियों पे, डॉक्टरों पे, नर्सों में, क्योंकि ये घटनाएं बहुत ही निंदनीय घटनाएं हैं और शर्मनाक भी हैं। मतलब किसी दूसरे देश को बताने लायक नहीं कि हमारे देश में ऐसा भी हो रहा है, ऐसा भी होता है इंडिया में, जहाँ हम गर्व से कहते हैं कि हमारा इंडिया सबसे बेस्ट इसमें उसमें। तो बहुत ही ये निंदनीय घटनाएं हैं और इसको देखते हुए, क्योंकि बढ़ती जा रही हैं पूरे देश में, 7 साल की सज़ा का जो है एक अध्यादेश जारी किया गया है कि 7 साल तक की सज़ा। देखिए, अगर अपराध ज़्यादा गंभीर नहीं होगा तो सज़ा के तौर पे 3 महीने से 5 साल तक की कैद हो सकती है। साथ ही साथ 50,000 से 2 लाख रुपए तक का जुर्माना भी हो सकता है। और अगर अपराध थोड़ा ज़्यादा गंभीर है तो 6 महीने से लेकर 7 साल तक की कैद की सज़ा होगी और तीन लाख, एक लाख से लेकर 3 लाख तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है। कोरोना वायरस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित अमेरिका ने आगामी कितने दिनों के लिए अप्रवासन पर रोक लगाने का निर्णय लिया है? 50 दिन, 40 दिन, 60 दिन या 30 दिन? सो, यहाँ पे सीधे से बता देते हैं आंसर जो है वो 60 दिन हो जाएगा। 60 दिन का रोक लगाने का निर्णय लिया गया है। कोविड नाइन्टीन की स्थिति के मद्देनजर केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने हाल ही में बताया कि प्रत्येक रक्त समूह के वर्तमान भंडार की रियल टाइम स्थिति की निगरानी के लिए किस ऑनलाइन पोर्टल का उपयोग किया जा रहा है? ई रक्तकोष, ई वन, ई पवन, ई रक्तचाप। और सही आंसर होगा इसका आपका ऑप्शन नंबर ए, ई रक्त कोष। प्रत्येक रक्त समूह के वर्तमान में भंडार के लिए कितनी, कितने अवेलेबल हैं, कितना, कितनी मात्रा में, मतलब कौन से ग्रुप का रक्त कितनी मात्रा में अवेलेबल है, इसकी निगरानी के लिए। अंग्रेजी भाषा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? दिस क्वेश्चन इज इम्पॉर्टेंट. चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे सही आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर ए, अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया जाता है 23 अप्रैल को, हमेशा और हर साल मनाया जाता है। एक्चुअली क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 23 अप्रैल को विलियम शेक्सपियर की जन्मतिथि और मृत्यु तिथि दोनों है आज, है ना। तो इस वजह से इस दिवस को अंग्रेजी भाषा दिवस के रूप में चुना गया है। अंग्रेजी आपको पता है एक ऐसी भाषा है जो अलग-अलग देशों में और अलग-अलग संस्कृति से आने वाले लोगों को एक साथ कहीं ना कहीं जोड़ती है, ग्लोबल लैंग्वेज हम कहते हैं।
या हम कह सकते हैं कि अंग्रेजी उन छः भाषाओं में शामिल है जिन्हें संयुक्त राष्ट्र ने दिवस के रूप में घोषित किया है। और अंग्रेजी दुनिया की सबसे की तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली लैंग्वेज है। और बिजनेस और एजुकेशन में तो ये सबसे ज़्यादा प्रचलित है, टॉप पर है, नंबर वन पे। ठीक है, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस खिलाड़ी को विश्व बैडमिंटन महासंघ के I am badminton जागरूकता अभियान के लिए एम्बेसडर चुना गया है? अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं, अंग्रेजी की क्लास हमारी लगती है डेली सुबह दस बजे, तो वहाँ पे आप अटेंड कर सकते हैं अगर आपने नहीं किया है। Supertet2020 नाम से प्लेलिस्ट होगी, वहाँ पे सारी क्लास आपको मिल जाएंगी। सत्तर से भी ज़्यादा क्लास हो चुकी है हमारी। चलिए देखेंगे आंसर क्या होता है इसके लिए। आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पीवी सिंधु। कौन किसका I am badminton जागरूकता अभियान के लिए एम्बेसडर चुना गया है। सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में एसटी उम्मीदवारों के लिए सौ फीसदी आरक्षण प्रदान करने का आदेश के आदेश को निरस्त कर दिया है? I mean Bihar, Punjab, Andhra Pradesh या फिर उत्तर प्रदेश। तो बिल्कुल यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option number C, Andhra Pradesh इसका सही आंसर हो जाता है। और सुप्रीम कोर्ट ने इसके न सिर्फ रद्द कर दिया बल्कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना सरकार दोनों पर जुर्माना भी लगाया है। तो I just hope कि आपको आज का सेशन छोटा सा था, पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.